Love Infinite में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। न्यू सब्सक्राइबर हैं तो भी बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है कि आज के दिन टेन के सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं। ये सिलसिला जारी रहेगा। अब आगे बात करते हैं कि आपका सिलसिला कहाँ तक जारी रहेगा। ज्योतिष के अनुसार, यानी कि ऋषि पाराशर होरी, Hora Shastra के अनुसार आपको अगर फॉरेन TRAVEL करने का मन है, हमेशा बार-बार बचपन से ही मन करता है कि मुझे बाहर ही रहना है, बाहर जाना है या बाहर एक दिन तो घूमने जाना है। कभी-कभी आ, ऐसा लगता होगा कि एज काफ़ी निकल गई, कब कभी सोचते थे कि बाहर घूमने जाएंगे, तो क्या इसका कभी योग बनेगा? घूमने का भी अलग योग होता है, फॉरेन घूमने का, और settlement का भी योग बनता है। तो देखते हैं कि आपकी कुंडली के अनुसार किस तरह से आपके ये योग बनेंगे। सभी तो नहीं बता पाऊंगी, छोटी वीडियो बनानी होती है। दूसरा ये है कि आपको मालूम चल जाएगा कि क्या सच में आप बाहर जा सकते हैं, रह सकते हैं, वहाँ पर रह के पैसा कमा के वहीं पर सेटल हो सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं Prawas Yog किस तरह से बनता है। पहला तो ये है कि यदि पहले भाव का स्वामी बारहवें भाव में और बारहवें भाव का स्वामी पहले भाव में हो तो विदेश जाने का योग 100% बनता है। ठीक है, तो जब भी किसी को भी मैंने बताया है तो वो बाहर पहुंचे हुए पाते हैं कि हाँ, इतने समय तक आप विदेश जा सकते हैं, क्योंकि पहला भाव लग्न का होता है, यानी जातक को डिनोट करता है, और बारहवां भाव विदेश यात्रा का होता है। दूसरी बात, यदि लग्नेश यानी पहले भाव का स्वामी छठे भाव में हो तो विदेश जाने का योग तो है ही, साथ ही विदेश में स्थायी निवास भी है। स्थायी निवास का मतलब है वहीं पर settlement, वहीं रहेंगे आप। तो ये है दूसरा योग कि आप, पहला तो ये था कि आप यात्रा करेंगे, घूमने जाएंगे, जाके वापस भी आ जाएंगे अपने देश में, ठीक है। और दूसरा ये है कि स्थायी निवास होगा। तीसरा ये बता देती हूँ कि यदि चौथे भाव में शनि, राहु, केतु, सूर्य या मंगल नीच राशिस्थ और चौथे भाव का स्वामी बारहवें में और बारहवें भाव का स्वामी चौथे में हो जाए तो विदेश योग 100% श्योर होता है। तो 100% अगर आपको देखना है कि आपका विदेश योग है कि नहीं, तो ये कुंडली में आपको दिख जाएगा। अगर आपको अपनी कुंडली देखनी आती है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं और आप ये जानना भी चाहते हैं कि क्या विदेश में settlement आपका होगा कि नहीं, तो फिर आप मुझसे कंसर्न कर सकते हैं। इसी के साथ साथ दशा, महादशा और उपाय भी बता सकती हूँ। अब आगे, यदि चौथे भाव में शनि है, राहु है, केतु है, सूर्य है या मंगल है और वो भी नीच राशि में हो, या फिर चौथे भाव का स्वामी बारहवें में और बारहवें भाव का स्वामी चौथे में हो जाए तो विदेश योग बनता है। ना सिर्फ विदेश गमन बनता है बल्कि विदेश जाकर पैसा भी कमा सकते हैं, इस तरह का भी है। कई बार तो क्या होता है ना कि विदेश चले जाते हैं किसी के साथ और फिर वहाँ पर रहते हैं, खाते हैं, रेस्ट करते हैं, ठीक है, कमाने वाला कोई और होता है, लेकिन वहाँ जाकर आप पैसा कमाएंगे, ऐसा योग भी दिखाई दे रहा है। इसमें बनता है, मतलब <laughs> दिखाई दे रहा है, वो कुंडली पढ़ती हूँ ना तो उसी तरह से बोल रही हूँ। चौथी बात Prawas Yog के बारे में देखते हैं। यदि दशमेश यानी दसवें भाव का स्वामी बारहवें भाव में और बारहवें भाव का स्वामी दसवें भाव में हो तो व्यक्ति का विदेश योग बनता है, यानी कि विदेश जाकर पैसा कमाना, परंतु अंत में स्वदेश वापसी, ये भी है। देखिए, विदेश गए, खूब पैसा वैसा कमाया, हो गया है ना, ठीक है, घर वर बनाया, अब सब कुछ छोड़ छाड़ के वापस स्वदेश आना, जो भी आपका देश हो आप वहीं आकर रहना पसंद करेंगे। अगर आपके दशमेश यानी कि दसवें भाव का स्वामी बारहवें में हो जाए और बारहवें का दसवें में हो जाए तो ऐसा होता है। एक और बता देती हूँ, यदि चतुर्थेश नौवें भाव में हो और नवमेश चौथे भाव में हो तो आप विदेश घूमने जा सकते हैं, पर पैसा कमाने नहीं। कई लोग होते हैं ना, रहते तो यहीं हैं अपने ही देश में, लेकिन घूमने के लिए जाते रहते हैं अक्सर। घर यहीं होता है, घर वहाँ भी होता है, लेकिन रहते यहीं हैं। बेसिकली उनको अपने ही देश में अच्छा लगता है, कंफर्टेबल फील होता है। दूसरे देशों में कई बार घूमने जाते हैं, तो पैसा कमाने नहीं जाते, कमाते यहाँ हैं, घूमने के लिए वहाँ जाते हैं। तो यदि ये सभी उपरोक्त योग आपकी कुंडली में नहीं है तो विदेश जाने के लिए आपको कुछ उपाय भी करने चाहिए। और अगर उपरोक्त मतलब कि जो भी मैंने अभी ये चार पांच योग बताए हैं इस तरह के हैं, तो आप वहाँ जाके घूम भी सकते हैं, वहाँ सिर्फ यात्रा करके वापस आ सकते हैं, वहाँ रह के खा के कमा के फिर वापस अंत में स्वदेश आ सकते हैं, या फिर हमेशा के लिए वहीं रहेंगे, वहीं पैसे कमाएंगे, वहीं मतलब बिजनेस होगा, वहीं पर settlement आपका दिखाई देगा। और अगर नहीं है और बहुत मन है जाने का, जाना ही जाना है, जाना ही जाना है, बहुत मन है, क्योंकि बहुत मन आपका Past Life से भी डिपेंड करता है कि पिछले जन्म में आपकी सोल बाहर ही रहती होगी, इसीलिए इस जन्म में कोई ना, उस समय कोई ना कोई पाप कर्म किए होंगे जिस वजह से कि आप किसी और कंट्री में हैं और मन कहीं और लगा रहता है, किसी और देश में, यानी कि विदेश में जाने का। तब आपको क्या उपाय करने चाहिए जब बहुत बहुत ज़्यादा मन है कि विदेश में ही जाना है, वहीं रहना है, वहीं सेटल होना है, तो कुछ उपाय करने होंगे। ये आपको मार्केट से कहीं से भी मिल जाएंगे, सही सही और सही उच्च चीज़ें ही लेकर आएँ। जैसे दक्षिणावर्ती शंख, इसको लेकर आएँ। दक्षिणावर्ती शंख को सफ़ेद कपड़े में, सब कुछ नया होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। दक्षिणावर्ती शंख को सफ़ेद कपड़े में केसर और चंदन का तिलक लगाएं और फिर फूल आदि चढ़ाएं और घी का दीपक जलाएं और फिर स्फटिक की माला से मंत्र का जाप करें। ठीक है, दक्षिणावर्ती शंख को सफ़ेद कपड़े में रखा, केसर और चंदन का तिलक लगाया, फल फूल चढ़ाए, घी का दीप जलाया, ईश्वर से प्रार्थना की, फिर स्फटिक की माला से मंत्र जाप करना है। मंत्र जाप कौन सा करना है? वो है ओम अनंग वल्लभाय विदेश गमनाय कार्य सिद्ध्यर्थ नमः। इस मंत्र का जाप शुक्रवार के दिन से करें। और कितनी माला करनी है? शुक्रवार के दिन से रोज़ चार माला करनी है। और कितने दिन तक करनी है? लगातार ग्यारह दिन तक करनी है। जैसे शुक्रवार पहला दिन हुआ तो पहले दिन आपने चार माला जाप किया और ग्यारह दिन तक आपको चार माला जाप करना है। कितने बजे? बजे का मतलब शाम को, रात के समय करना है। जाप जाप संध्या काल में ही करना है आपको, ठीक है। ऐसे में आपको विदेश से मंगाया गया सामान इस्तेमाल नहीं करना है इस समय में, ठीक है। तो फिर इससे क्या होगा कि आपका विदेश जाने का संभावना बहुत बढ़ जाती है। और सोने का स्थान जहाँ पर आप सोते हैं और जिस दिशा में आप सोते हैं उसको ना बदलें। जब आप ये काम कर रहे होंगे ना, ये मंत्र ग्यारह दिन तक, तो ना तो सोने की जगह को बदलना है जहाँ आप सोते हैं और ना ही उसकी डायरेक्शन को बदलना है, वैसा ही रहना है। लेकिन ध्यान रहे, ये उपाय आपने तभी करना है जब कोई विदेश जाने का मौका उपस्थित हो। कोई मौका ही नहीं है, मान लीजिए लॉकडाउन लगा हुआ है, कोई दूसरी कंट्री आपको अलाउ ही नहीं कर रही है, फिर इसका कोई उतना फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन यही है कि जब आपको मौका लगे, आपने वीज़ा भी लगा रखा है, सब कुछ कर रखा है और आपको किसी भी बात का संशय ही नहीं है, तब अगर आप ये ग्यारह दिन तक करेंगे और बहुत अच्छी तरीके से मंत्र जाप करेंगे जो मैंने बताया है, उसे लिख लीजिए और उसे पढ़ लीजिए, पढ़ते पढ़ते याद भी हो जाएगा ग्यारह दिन तक तो, क्योंकि चार माला करनी है, ठीक है। और इसके बाद इसके बाद आपका विदेश जाने का पूरी तरीके से संभावनाएं बढ़ जाएंगी। तो ये था आज के लिए Prawas Yog यानी कि फॉरेन settlement योग इन ज्योतिष। बहुत बहुत धन्यवाद है आपका, मेरे पास से काम लेने का भी बहुत बहुत धन्यवाद है। ईश्वर का धन्यवाद है कि मैं आप सभी को सही गाइडेंस दे पा रही हूँ। Thank you so much for watching.